बिहार में महिला बाल विकास निगम की तरफ से एक बहुत ही शानदार भर्ती यहाँ पे निकल के आई हुई है, जिसमें कि अलग-अलग पद आप लोग यहाँ पे रखा गया है। यहाँ पे जो आप लोग का पोस्ट रहने वाला है दोस्तों, वो आप लोग का डाटा एंट्री ऑपरेटर हो गया, लेखा सहायक हो गया, साथ में यहाँ पे जो है आप लोग का मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस का भी जो पद है वो आप लोग यहाँ पे रखा गया है, और भी अन्य जो पद है उस पर यहाँ पे बहाली होने वाला है। तो अगर आप जो है इस बहाली में आवेदन करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका होने वाला है। इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वहाँ पे जारी हो चुका है और जो आवेदन प्रक्रिया है वो भी आप लोग यहाँ पे शुरू कर दिया गया है, यानी कि अभी जो है आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन आप लोग का शुरू हो चुका है। तो आज मैं आप लोग को जो है इसी बहाली के बारे में फुल डिटेल में जानकारी देने वाला हूं कि किस तरीके से आप लोग को आवेदन करना होगा, कहां से आप लोग का आवेदन होने वाला है, क्या आप लोग का क्वालिफिकेशन रहने वाला है, सब कुछ मैं आप लोग को फुल डिटेल में यहाँ पे बताने वाला हूँ। बहुत ही शानदार भर्ती है, तो आप जो है इस भर्ती में जरूर आवेदन कीजिए, इससे अच्छा मौका आप लोगों के लिए यहाँ पे नहीं रहने वाला है। तो वीडियो आप पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने जो है इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आप लोग को जो है एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको यहाँ पे जानकारी मिल पाएगा और हम आपके लिए जो है इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए हम आप लोग को यहाँ पे बताते हैं कि किस तरीके से बहाली आया हुआ है और किस तरीके से आप लोग को आवेदन करना होगा।
तो इस वैकेंसी में आवेदन करने के लिए या फिर जो है इस बहाली के बारे में डिटेल में जानने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको अपने गूगल में लिखना है वाई टी ऋषि। आप यहाँ पे जो वाई टी ऋषि देख रहे हैं ये आप लोग को अपने गूगल में लिखना है। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे चले आना है। फिर आप लोग को नीचे आना है, यहाँ पे सर्च का जो है एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप जो है आईसीडीएस लिखकर डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं, नहीं तो आप नीचे आइएगा तो लेटेस्ट अपडेट, सरकारी योजना, लेटेस्ट जॉब का ऑप्शन मिलता है। लेटेस्ट अपडेट या फिर लेटेस्ट जॉब में आपको चेक करना है bihar WCDC vacancy 2024 DO MTS and various post, यहाँ पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो पोस्ट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसका डायरेक्ट लिंक जो है आप लोग को डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप डायरेक्टली जो है इस पोस्ट पे आ सकते हैं। फिर आप लोग को नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे मैंने आप लोग को पूरा जानकारी दे रखा है, थोड़ा सा आप नीचे कीजिएगा तो यहाँ पे आप लोग का इंपॉर्टेंट डेट बताया गया है। तो आप लोग का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो 10/1/2024 यानी कि 10 जनवरी को यहाँ पे जारी किया गया है। और यहाँ पे जो आप लोग का आवेदन का लास्ट डेट रखा गया है वो 20/1/2024 यहाँ पे रखा गया है, यानी कि 20 जनवरी तक आप लोग का जो आवेदन है वो यहाँ पे चलने वाला है। यहाँ पे जो आप लोग का अलग अलग पोस्ट है वो आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। फिर आप लोग नीचे कीजिएगा तो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताया गया है, एज लिमिट यहाँ पे बताया गया है, कितना आप लोग का पे स्केल यानी सैलरी रहने वाला है वो बताया गया है, आवेदन प्रक्रिया आप लोग का बताया गया कि आवेदन किस तरीके से होने वाला है। और सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पे जो है एक इंपॉर्टेंट लिंक्स का आप लोग को ऑप्शन मिलता है, फॉर फॉर्म डाउनलोड का ऑप्शन है, चेक ऑफिशियल नोटिफिकेशन का ऑप्शन है। क्लिक here पे आप क्लिक कीजिएगा, कुछ इस तरीके से जो आप लोग का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया कि ये जो नोटिफिकेशन है वो आप लोग का hub for empowerment of womens अंतर्गत जो है आप लोग यहाँ पे जारी किया गया है। और ये जो पोस्ट रहने वाला है वो संविदा के आधार पर आप लोग का बहाली किया जा रहा है।
समाहरणालय खगड़िया की तरफ से आप लोग यहाँ पे बहाली आया हुआ है, यानी कि खगड़िया जिले में जो है आप लोग का बहाली होने वाला है। और यहाँ पे जो है पूरा आप लोग का जानकारी दिया हुआ है। थोड़ा सा आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे पोस्ट के बारे में जानकारी दिया गया है। सबसे पहला जो आप लोग का पद रहने वाला है दोस्तों वो आप लोग का जेंडर स्पेशलिस्ट का यहाँ पे पद रहने वाला है, जिसमें कि एक पद आप लोग यहाँ पे रखा गया है और अधिकतम उम्र सीमा जो है वो आप लोग का चालीस साल यहाँ पे रहने वाला है। तेईस हजार जो आप लोग का सैलरी है वहाँ पे रहने वाला है। फिर दूसरा जो आप लोग का पद है वो वित्तीय साक्षरता में विशेषज्ञ का यहाँ पे पद रखा गया है, सैंतीस वर्ष आप लोग का एज लिमिट है और इक्कीस हजार जो है आप लोग का सैलरी यहाँ पे रहने वाला है। फिर अगला जो आप लोग का पद है वो लेखा सहायक का यहाँ पे पद रखा गया है, जिसमें कि सैंतीस साल आप लोग का एज लिमिट है और सोलह हजार रुपये आप लोग का सैलरी रहने वाला है। फिर चार नंबर में आप लोग का डाटा एंट्री ऑपरेटर का पद रखा गया है, जिसमें सैंतीस साल आप लोग का एज लिमिट है और तेरह हजार पाँच सौ रुपये आप लोग का सैलरी रहने वाला है। फिर यहाँ पे मल्टीटास्किंग स्टाफ का यहाँ पे पद रखा गया है, जिसमें कि सैंतीस वर्ष आप लोग का एज लिमिट है और बारह हजार रुपये आप लोग यहाँ पे सैलरी रहने वाला है। फिर आप लोग नीचे कीजिएगा तो यहाँ पे आप लोग को जानकारी दिया गया कि और भी ज़्यादा जानकारी के लिए आप खगड़िया का जो वेबसाइट है वहाँ पे जा सकते हैं, वहाँ पे और जानकारी मिल जाएगा और वहाँ से जो फॉर्म है आप डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर्म का लिंक जो है आप लोगों को यहाँ पे मैंने प्रोवाइड करवा रखा है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर आप लोग को नीचे करना है, यहाँ पे देखिए आप लोग का जो है पूरा डिटेल में जानकारी दिया गया कि इसकी योग्यता क्या रहने वाली है। तो सबसे पहला जो आप लोग का पोस्ट था जेंडर स्पेशलिस्ट का, उसमें जो आप लोग का योग्यता है वो सामाजिक कार्य या फिर सामाजिक विज्ञान विषय से जो है अगर आप यहाँ पे जो है स्नातक किए हुए हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। यानी कि मान लीजिए अगर आप यहाँ पे जो है ग्रेजुएशन किए हुए हैं समाज शास्त्र से, मनोविज्ञान से या फिर जो है महिला अध्ययन से, किसी से भी यहाँ पे किए हुए हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में तीन साल का अनुभव होना चाहिए तभी आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। फिर अगला जो पोस्ट है वो आप लोग का वित्तीय साक्षरता में विशेषज्ञ के यहाँ पे पद रखा गया है। तो इसमें जो है अर्थशास्त्र वाणिज्य यानी कि अगर आप कॉमर्स से यहाँ पे जो है स्नातकोत्तर यानी पीजी किए हुए हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। फिर यहाँ पे अगला जो पोस्ट है वो लेखा सहायक का पद रखा गया है, जिसमें कि अगर आप वाणिज्य में स्नातक यानी कि अगर आप यहाँ पे जो है बीकॉम किए हुए हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं और तीन साल का अनुभव होना चाहिए तब आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। फिर अगला जो आप लोगों का पद रखा गया है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर का पद रखा गया है। इसमें जो शैक्षणिक योग्यता रहेगा वो कंप्यूटर या फिर IT में अगर आप स्नातक किए हुए हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। डेटा प्रबंधन यानी कि डेटा एंट्री का अगर आपके पास अनुभव है तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। साथ में तीन साल का अनुभव होना चाहिए। डाटा एंट्री में कहीं पे भी आप काम किए हुए हैं, सरकारी में या फिर गैर सरकारी या फिर जो है प्राइवेट संस्था में, तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। फिर पांचवा आप लोग का जो अंतिम पद आप लोग का रखा गया है वो यहाँ पे मल्टीटास्किंग स्टाफ का पद रखा गया है, जिसमें कि किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से टेन प्लस टू प्रणाली के तहत जो है अगर आप दसवीं कक्षा उत्तीर्ण हैं यानी कि अगर आप जो है मैट्रिक पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। ये जो है आप लोग का यहाँ पे योग्यता रहने वाला है। तो अगर आप मैट्रिक पास हैं या फिर जो है ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। पीजी वाले भी यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। बस यहाँ पे जो कुछ आप लोग का डिटेल दिया हुआ है, अगर इन सभी सब्जेक्ट में से किसी से भी आप यहाँ पे ग्रेजुएशन किए हुए हैं तभी आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा।
फिर आप लोग नीचे कीजिएगा तो यहाँ पे आप लोग का जानकारी दिया गया है कि क्या आप लोग का एज लिमिट रहने वाला है, कितना कितना आप लोग को छूट दिया जाएगा, तो आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं। फिर नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए जो है आप लोग का आवेदन प्रक्रिया बताया गया है। तो यहाँ पे जो आप लोग का आवेदन होने वाला है दोस्तों वो आप लोग का ऑनलाइन एक तरीके से मान सकते हैं कि आवेदन होने वाला है, क्योंकि आप लोग का जो फॉर्म है उसको भरकर जो है आप लोग को अपना यहाँ पे ईमेल आईडी के माध्यम से सेंड करना होगा। यहाँ पे देखिए आप लोग का एक ईमेल आईडी दिया हुआ है, इस ईमेल आईडी पे जो है आप लोग को अपना जो फॉर्म है उसको भरना है और जो भी डॉक्यूमेंट है उन सभी को जो है स्कैन करके आप लोग को इस ईमेल आईडी पे जो है पीडीएफ के रूप में यहाँ पे भेज देना है। तो आप लोग यहाँ पे जो आवेदन है वहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे जो आप लोग का आवेदन है वो बीस एक दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पे लिया जाएगा, तो इस बात का भी आप लोग को ध्यान रखना है। अगर आप यहाँ पे योग्य हैं तो आप आवेदन कर लीजिएगा। अगर आप लोग को और ज्यादा जानकारी चाहिए तो यहाँ पे जो है आप लोग को आवेदन के बारे में पूरा प्रक्रिया बताया गया है कि किस तरीके से आवेदन होने वाला है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पे ईमेल के माध्यम से आप लोग को आवेदन करना होगा, ईमेल भी आप लोग को यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया गया है। अब यहाँ पे फॉर्म देखिए, आप लोग को फॉर्म डाउनलोड का ऑप्शन है, क्लिक पे क्लिक कीजिएगा, फॉर्म आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। नीचे आइएगा तो फॉर्म यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसी फॉर्म को आप लोग यहाँ पे भरना है और भरकर जो, जो भी डॉक्यूमेंट आप लोग का लगता है सारा डॉक्यूमेंट आप लोग यहाँ पे लगा देना है, जैसे कि अपना योग्यता का प्रमाण पत्र हो गया, अपना यहाँ पे जो एक्सपीरियंस है उसका प्रमाण पत्र हो गया और आप लोग का आधार कार्ड हो गया। तो ये सब आप लोग यहाँ पे जो अटैच कर देना है और आप लोग को मेल कर देना है, आप लोग का आवेदन हो जाएगा। तो इस तरीके से आईसीडीएस की तरफ से एक नई भर्ती यहाँ पे निकाली गई है बिहार महिला एवं बाल विकास निगम में, और इस तरीके से आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।